लास्ट लेसन में हम लोगों ने देखा था कि जिफ्स को कैसे क्रिएट किया जाता है। इस लेसन में हम देखेंगे कि photoshop Actions क्या होते हैं and how they are useful for us. तो मैं यहाँ से एक इमेज ओपन कर लेता हूँ photoshop के अंदर and that is going to be this image. इसको मैं ड्रैग करता हूँ और यहाँ पे आके रिलीज़ करता हूँ और यहाँ से जो हमने टाइमलाइन क्रिएट की थी मैं इसको क्लोज़ कर लेता हूँ because we do not need it. Right जी, तो सबसे पहले Actions को अंडरस्टैंड करते हैं कि Actions एक्चुअली है क्या। तो अगर मैं लेयर्स में जा रहा हूँ और लेयर्स में जाके मैं यहाँ पे एडजस्टमेंट लेयर्स कुछ अप्लाई करता हूँ, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल uh, मैंने किसी इवेंट के डिफरेंट सीन्स को कैप्चर किया और उसके बाद मैंने हर इमेज के ऊपर सेम एडजस्टमेंट लेयर्स को अप्लाई करना है और सेम इफ़ेक्ट्स को अप्लाई करना है। तो उसके लिए फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे पास पहली इमेज ओपन है तो इसके ऊपर जी मैं थोड़ा सा प्ले करता हूँ, जैसा कि हम इसके कलर बैलेंस को थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं, ठीक है। तो जो सियान कलर है हम उसको थोड़ा सा मज़ीद प्रोमिनेंट कर देते हैं अपनी इमेज के अंदर और यहाँ से ग्रीन कलर को थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करते हैं जी, और यहाँ से येलोइश कलर को थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो ये मैंने एक जी कलर बैलेंस अप्लाई कर दिया इमेज के ऊपर। इसके बाद मैं दोबारा जी एडजस्टमेंट लेयर्स में जाता हूँ और यहाँ से जाके मैं इसके लेवल्स के साथ प्ले करता हूँ, ठीक है। आ, तो फॉर एग्ज़ाम्पल इसके जो डार्क कलर्स हैं उसको मैं थोड़ा सा वाइट की तरफ लेकर जाता हूँ, या जो इसमें वाइट्स हैं उसको हम थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं, ठीक है। मतलब जैसे भी आप इमेज के साथ प्ले करना चाहते हैं, और जो डार्क हैं उनको हम थोड़ा सा वाइट कर लेते हैं, ठीक है जी। इसके बाद ही हम एक और एडजस्टमेंट लेयर अप्लाई करते हैं and that is going to be the vibrancy. तो वाइब्रेंसी में इसकी जो सैचुरेशन है, सैचुरेशन को हम थोड़ा सा इंक्रीज़ करते हैं, ठीक है। सैचुरेशन का मतलब है कि जो कलर जहाँ पे अप्लाइड है उसको मज़ीद थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग कर दे, और वाइब्रेंसी का मतलब है कि इसमें से कलर्स को रिमूव करना स्टार्ट कर दे और इसको ब्लैक एंड वाइट की तरफ ले जाए, ठीक है। तो इट डिपेंड्स कि आप किस तरह के रिजल्ट्स चाहते हैं। सो, हमने यहाँ पे थ्री एडजस्टमेंट लेयर्स अप्लाई कर दी। इसके बाद एडजस्टमेंट लेयर्स का फ़ायदा ये है कि अगर आप किसी भी लेयर को एडिट करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल कलर बैलेंस को एडिट करना चाहते हैं, तो इस सिंबल के ऊपर डबल क्लिक करें, ये दोबारा से प्रॉपर्टीज़ आपके सामने ओपन हो जाएंगी, तो आप इनको यहाँ से एडिट कर सकते हैं। मैं दोबारा लेयर्स में जा रहा हूँ और लेयर्स में जाके जी हम यहाँ से आ, कुछ ह्यू सैचुरेशन के साथ प्ले करते हैं, ठीक है। आ, तो यहाँ पे जो ह्यू है उसको चेंज करके देखते हैं।
तो हम थोड़ा सा विंटेज इफ़ेक्ट इस इमेज में लेकर आते हैं, ठीक है, येलोइश इफेक्ट। तो ये हमने इसकी ह्यू चेंज कर दी। अब यहाँ पे हमने कुछ एडजस्टमेंट लेयर्स अप्लाई की और this is the result we want. अब इसके बाद हम चाहते ये हैं कि हमारे पास दस और इमेजेस हैं और हम दस की दस इमेजेस के ऊपर सेम इफ़ेक्ट्स को दोबारा से अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है। तो जो समझ मुझे आती है वो ये है कि हम हर इमेज को यहाँ पे टैब्स के अंदर ओपन करेंगे और इन वैल्यूज़ को याद करेंगे जो हमने इन लेयर्स के ऊपर अप्लाई की है, और दोबारा से एडजस्ट एडजस्टमेंट लेयर्स को क्रिएट करते जाएंगे और इन वैल्यूज़ को अप्लाई करते जाएंगे। So this is the method जो कि हमें समझ आता है कि इस मेथड के थ्रू हम बाकी दस की दस इमेजेस के ऊपर भी सेम इफेक्ट्स अप्लाई कर सकते हैं, but this is not the case. अब यही सारा कुछ करने के लिए मैं दोबारा से इन सारी लेयर्स को डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है जी। और यहाँ से हम जाते हैं विंडोज़, और विंडोज़ में जाके Actions को ओपन कर लेते हैं, ठीक है जी। Actions को ओपन कर लिया। Now what actions are, actions ये हैं कि मैं जो जो स्टेप लेता जा रहा हूँ अपनी इमेज, अपने कैनवस के ऊपर, अपनी इमेज को एडिट करने के लिए, या जो भी एक्टिविटी मैं कर रहा हूँ अपने कैनवस के ऊपर, मैं अपने हर स्टेप को रिकॉर्ड करूँ अपने Actions के अंदर। और जब मैं एक नेक्स्ट इमेज ओपन करूँ और मैं सेम स्टेप्स को अप्लाई करना चाहता हूँ एक सेकंड इमेज के ऊपर, तो मैं सेम सेट ऑफ Actions को प्ले कर दूँ और वो सारे Actions अप्लाइड हो जाएं एक सेकंड इमेज के ऊपर, ठीक है। तो मैं बार बार उन स्टेप्स को एग्जीक्यूट ना करूँ। सो मैं यहाँ से जी Actions ओपन करता हूँ और मैं एक न्यू एक्शन क्रिएट करता हूँ यहाँ से, और इसको हम कहते हैं कि एडजस्टमेंट लेयर्स एडजस्टमेंट, ठीक है। सो ये हमारे एक्शन का नाम है और इसके बाद मैं यहाँ से प्रेस कर रहा हूँ रिकॉर्ड। तो यहाँ से हमने एक एक्शन क्रिएट कर दिया और उसको हमने सेट कर दिया है रिकॉर्ड के ऊपर। सो उसने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है। इसके बाद हम वापस आते हैं लेयर्स के ऊपर और यहाँ से अपनी एडजस्टमेंट लेयर्स को दोबारा से अप्लाई करते हैं। और ये सारे के सारे Actions जो मैंने यहाँ पे एग्जीक्यूट किए, ये इसने सारे Actions रिकॉर्ड कर लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सारे Actions रिकॉर्ड होते गए हैं। इसको मैं यहाँ से स्टॉप कर देता हूँ, ठीक है जी। उसके बाद मैं एक और इमेज ओपन करता हूँ जी photoshop के अंदर, and that is going to be this image.
ये इमेज मैंने एक और ओपन की, मैं लेयर्स में जाता हूँ और मैंने इस लेयर की सिलेक्शन के बाद मैं यहाँ से एक्शन ओपन कर लेता हूँ और ये जो एडजस्टमेंट लेयर एडजस्टमेंट है, मैं इस एक्शन को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से प्ले कर देता हूँ, ठीक है। और अगर मैं लेयर्स में जाऊँ तो इसने वही सारे एक्शंस यहाँ पे एग्जीक्यूट कर दिए जो कि मैंने लास्ट इमेज में अप्लाई किए थे, ठीक है। रिजल्ट्स थोड़े से डिफरेंट हैं as compare to the results that we get in the last image, लेकिन यह है कि बिल्कुल सेम uh, जो स्टेप्स हैं वो इसने यहाँ पे परफॉर्म किए। तो मुझे दोबारा से इन स्टेप्स को परफॉर्म नहीं करना पड़ा, मेरा टाइम भी सेव हुआ और एग्जैक्टली मैं वही प्रॉपर्टीज़ यहाँ इस इमेज के ऊपर अप्लाई कर सका। तो बिल्कुल ऐसे ही आप एक्शंस को रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसको आप अपनी डिफरेंट इमेजेस के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ से एक प्रीसेट एक्शन को यूज़ करते हैं and that is going to be this scribble artist action set, ठीक है। इसका लिंक आपसे शेयर कर दिया जाएगा, यहाँ से जाके आप इस जिप फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। और आपने करना ये है कि यहाँ से एक्शंस में जाएं और एक्शंस में जाके इस छोटे से मेन्यू में जाके आपने यहाँ से एक्शंस को लोड करना है, ठीक है। तो जो फाइल आपसे शेयर की जाएगी उसको अनजिप करें और इस स्क्रिबल आर्टिस्ट को यहाँ से ओपन कर लें, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ओपन किया हुआ है स्क्रिबल आर्टिस्ट जो एक्शन है। इसके बाद आप एडिट में जाएं और एडिट में जाके अपने Presets में जाके यहाँ से क्लिक करें एक्सपोर्ट इंपोर्ट Presets और यहाँ से जी आप करें जी सेलेक्ट इंपोर्ट फोल्डर और डेस्कटॉप पे मैंने यहाँ पे स्क्रिबल आर्टिस्ट इसको सेव किया हुआ है। इसके बाद जो बाकी दोनों इसके नीचे वाली फाइल्स हैं, एक ब्रशेस की है और एक पैटर्न की है, और इन दोनों को आप ऐड कर दें Presets टू इंपोर्ट और यहाँ से इसको इंपोर्ट कर दें, ठीक है, इंपोर्ट Presets। तो ये वाले Presets भी मेरे ऑलरेडी इंपोर्टेड हैं। इसके बाद हम इनके ऊपर इस प्रीसेट एक्शंस को अप्लाई करते हैं। तो मैं लेयर्स में जा रहा हूँ और मैं यहाँ से इन सबको डिलीट करता हूँ। इसके बाद जी हमारे पास इसमें दो लेयर्स होनी चाहिए उस एक्शन को प्ले करने से पहले। The first one is the background. अगर आपने इस लॉक को ख़त्म कर दिया है और इसको आप दोबारा से बैकग्राउंड में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं तो लेयर में जाएं, यहाँ से न्यू में जाएं और यहाँ से बैकग्राउंड फ्रॉम लेयर इसको क्लिक कर दें, ठीक है जी। इसके बाद एक और लेयर जनरेट करें और इसको रीनेम करें मास्क। तो इस लेयर को मैंने रीनेम कर दिया। इसके बाद मैं इस मास्क पे क्लिक कर रहा हूँ, मैं अपने ब्रश को सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ से आप कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से फॉर एग्ज़ाम्पल इस येलोइश कलर को चूज़ करता हूँ, मैं ब्रश का साइज़ थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, ठीक है। और जहाँ पे आप इस प्रीसेट को अप्लाई करना चाहते हैं आप उसको कलर असाइन कर दें एंड मेक श्योर कि आपके जो ब्रश की ओपेसिटी है दैट इज़ हंड्रेड परसेंट। और मैं यहाँ पे अपने कैनवास के ऊपर राइट क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ से जो सॉलिड ब्रश है उसको मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है जी। तो अपनी इस बिल्डिंग के ऊपर इसको अप्लाई करते हैं, ठीक है जी। ये मास्क हमारा अप्लाई हो गया। इसके बाद मैं एक्शंस में जा रहा हूँ और एक्शंस में जाके मैं स्क्रिबल आर्टिस्ट को चूज़ करता हूँ। ये हमारे सेट ऑफ एक्शंस हैं और इसको हम यहाँ से करते हैं जी प्ले। तो मेक श्योर कि opacity and flow parameters of the brush tool are both set to hundred percent, कि जब आपने ब्रश को यहाँ पे ड्रॉ किया ब्रश से तो आपकी ओपेसिटी और फ्लो आपका हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। उसके बाद आप इसको कंटिन्यू करें। तो यहाँ पे ये ऑलरेडी जो एक्शंस रिकॉर्ड किए गए हैं आर्टिस्ट की तरफ से, जिसने ये इस सेट ऑफ एक्शंस क्रिएट किए हैं, वो यहाँ पे प्ले होंगे और उसके बाद हमारे पास एक फ़ाइनल रिजल्ट आएगा। So let's wait until the final result has been executed. Right जी, जो एक्शन हमने प्ले किया था स्क्रिबल आर्टिस्ट के नाम से वो रेंडर कंप्लीट हो गया है। इसको हम कंटिन्यू करते हैं and this is the result we have. तो मैं लेयर्स में जाता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसने ये सारी लेयर्स को रिपीट किया है हमारी इमेज के ऊपर and we are getting this kind of a result. ठीक है जी, तो यहाँ से आप मज़ीद इन लेयर्स के साथ प्ले कर सकते हैं। For example I do not want this outline, ठीक है, I do not want this scribbles, ठीक है, मुझे सिर्फ ये वाला रिजल्ट चाहिए। या यहाँ पे जो कलर है वो ब्लू है, आप इसको कलर को डबल क्लिक करें और इसको आप यहाँ से जाके चेंज कर सकते हैं, ठीक है। So you can still play with different layers. So आप इन लेयर्स को इस्तेमाल करते हुए आप थोड़ा सा कस्टमाइज़ कर सकते हैं इन जो रिजल्ट्स हैं उसको। So this is how you can use different action presets. और जैसा कि हमने पहले देखा कि आप एक्शंस कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसको कैसे प्ले कर सकते हैं and how effective this is. See you in the next lesson. Thank you so much.